सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सब। बहुत बार ऐसा हो जाता है कि हम कुछ सोचते हैं कि क्या बनाएं क्या बनाएं और हमें कुछ समझ नहीं आता, पर एक इंग्रेडिएंट जो हमारे घर पे हमेशा मिलता है वो होते हैं आलू। आज मैं एक अलग से आलू की सब्जी आपके साथ शेयर करूंगी जिसका टेस्ट भी बहुत अलग से होगा और इसमें सामान भी बहुत कम लगेगा। तो देर ना करते हुए चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले देख लेते हैं इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर किन चीज़ों का यूज़ किया है। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए हैं जिन्हें मैंने बिल्कुल बारीक टुकड़ों में काट लिया है। दो मीडियम साइज़ के प्याज थे। 3 से 4 बड़े चम्मच जो हम मलाई कलेक्ट करते हैं घर में दूध की, वो ले ली है। अमूल की फ्रेश क्रीम भी आप ले सकते हैं। दो बड़े टमाटर ले लिए थे जिसे मैंने बिल्कुल बारीक टुकड़ों में काट लिया है। साथ ही यहाँ पे हमने थोड़ा सा Butter ले लिया है, ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहते हैं तो लीजिए, अगर अवेलेबल है तो ज़रूर ले लीजिएगा। बारीक कटी हुई 2 हरी मिर्च, Zeera ले लिया है आधा छोटा चम्मच और 7 से 8 लहसुन को बीच में से इस तरह से पतला पतला काट लिया है हमने। बारीक कटा हुआ Hara dhania ले लेंगे इसके लिए हम। साथ ही आप यहाँ पे देख पा रहे हैं मैंने सूखा मसाला ले लिया है, धनिया पाउडर, नमक पाउडर, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। साथ ही यहाँ पर आधा छोटा चम्मच हम ले लेंगे काली मिर्च का पाउडर। इसे आप ज़रूर लीजिएगा, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। यहाँ पे मैंने दो छोटे छोटे प्याज को इस तरह से छीलकर फ्रेशली धोकर रखा है और 3 आलू ले लिए हैं मैंने। ये उबले हुए आलू नहीं हैं, सिर्फ आलूओं के छिलके उतारकर उन्हें पानी में भिगोकर रखा है ताकि आलू का जो कलर है वो डार्क ना पड़े। तो सबसे पहले हमें दो काम करना है। एक, हमें प्याज को काटना है। तो प्याज को हमें इस तरह से कट करना है। देखिए इस तरह से प्याज की एक एक स्लाइस को हमें अलग करना है क्योंकि हमें प्याज का जो है पूरा पूरा लुक चाहिए और इसका पूरा पूरा टेस्ट चाहिए। Aloo pyaz ki sabzi है तो आलू और प्याज को हम सबसे पहले रेडी कर लेते हैं। इस तरह से करके हम सभी प्याज को अलग कर देंगे। दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए, अगर आप बहुत ज़्यादा प्याज पसंद करते हैं तो 3 छोटे छोटे या 4-5 छोटे छोटे प्याज भी ले सकते हैं। सो इस तरह से सबको अलग कर देना है हमें। अब बारी है आलूओं की। तो आलू को मैंने छील कर धोकर पानी में भिगो कर रखा है। अब पहले इस पानी को मैं ड्रेन कर लेती हूँ।
अब बारी है आलूओं को कट करने की। तो यहाँ पर मैंने 3 मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो आलू को हम कुछ इस तरह से कट करेंगे। आलू के जो पीस हैं वो बहुत ज़्यादा बड़े बड़े मैंने कट नहीं किए हैं, छोटे छोटे क्यूब्स के पीसेस होते हैं ना, जिस तरह से आप देखिए इस तरह से छोटे छोटे पीसेस को मैंने कट किया है इससे, ताकि जो सब्जी है वो बहुत अच्छे से लुक भी दे और बहुत जल्दी से हमारे आलू हैं वो पक भी जाएँ। सो हम सभी को इसी तरह से कट कर लेते हैं। अब हमारे छोटे छोटे क्यूब वाले आलू भी बनकर तैयार हो चुके हैं। इस तरह से कट करने से सब्जी का लुक बहुत अच्छा आता है। तो अब बस चलिए हम अपनी ग्रेवी की ओर बढ़ते हैं। सबसे पहले हम कढ़ाई में Butter डालेंगे, जो मैंने थोड़ा सा टुकड़ा ले लिया था Butter का। अगर आपके पास Butter है तो Butter डालिए, और अगर नहीं है तो आप सिर्फ रिफाइंड ऑयल में कीजिए। यहाँ पर मैंने Butter और रिफाइंड ऑयल दोनों को मिक्स किया है, तो थोड़ा सा एक बड़ा चम्मच मैं रिफाइंड ऑयल का भी इसमें ऐड कर लेती हूँ। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा, हम इसमें जो हमने प्याज और आलू काट कर रखे थे वो डालेंगे। सबसे पहला काम हमें यही करना है, जो प्याज और आलू हमने काट कर तैयार कर लिए थे हमें उन्हें क्रिस्पी बनाना है। तो हम गैस का फ्लेम करेंगे फास्ट। ध्यान रखिए गैस का फ्लेम हमें फास्ट करना है और आलू और प्याज को मिलाना है Butter और रिफाइंड ऑयल में। फास्ट फ्लेम करने से क्या होगा, आलू के ऊपर एक क्रिस्पी सी लेयर आ जाएगी। हमें आलू को पूरी तरह से पकाना नहीं है, बस 5 मिनट के लिए हम इसे कढ़ाई में मिक्स करेंगे, क्योंकि हमें इसके ऊपर एक क्रिस्पी सी लेयर चाहिए। और साथ ही आपको याद होगा मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि हमने आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर लिया था, वो पूरा हम इसी स्टेज पर इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही हम थोड़ा सा इसमें नमक भी ऐड करेंगे। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से हम मिला लेंगे और 5 मिनट तक लगातार फास्ट फ्लेम पर आलू और प्याज को हम भुनेंगे। इससे सब्जी में आलू और प्याज का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा सा अंदर से सॉफ्ट हो जाता है और बाहर से क्रिस्पी हो जाता है और उसका लुक भी काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। अब आप देख पा रहे हैं मैंने इसे अच्छी तरह से भून लिया है और आलू का जो कलर है वो भी चेंज हो चुका है, हल्का हल्का ब्राउनिश हो चुका है ऊपर से। जैसा मुझे चाहिए था क्रिस्पी वैसा हो चुका है। तो अब मैं इसे कढ़ाई से बाहर निकाल लेती हूँ। अब फ्रेंड्स हमने कढ़ाई वही ली है, उसी कढ़ाई में हम थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डालेंगे। जैसे ही हमारा तेल थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, हमने यहाँ पर 3 चीज़ें ले ली थी। Zeera ले लिया था, बारीक कटी हुई हरी मिर्च ले ली थी और 7 से 8 लहसुन की कलियां ले ली थी। वो तीनों हम इसी स्टेज पर इसमें ऐड कर देंगे और इसे हम पकाएंगे। देखिए लहसुन को पकने में थोड़ा सा वक्त लग जाता है, इसलिए हम यहाँ पे लहसुन को प्रेफरेंस नहीं देंगे, हम लहसुन को हल्का सा लाइट ही रहने देंगे और Zeera और हरी मिर्च को पका लेते हैं पहले।
अब आप जैसे ही देखेंगे कि आपका जो Zeera है वो अपना कलर चेंज कर चुका है और लहसुन हल्की हल्की लाइट लग रही है, उसके बाद ही हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे, क्योंकि प्याज ऐड करने के साथ साथ लहसुन भी उसके साथ साथ पकती जाएंगी तो वो अपना कलर चेंज कर देंगी, ब्राउन हो जाएंगी और बहुत अच्छी तरह से पक भी जाएंगी। सो अब ये देखिए हमने इसे पका लिया अच्छी तरह से और हमने जो 2 मीडियम साइज के प्याज लिए थे जिन्हें हमने बिल्कुल बारीक काटा था, अब हम वो इसमें ऐड करेंगे और हम प्याजों को पकाएंगे। हमें प्याज को तब तक पकाना है जब तक प्याज का जो कलर है वो पिंकिश पिंकिश ना हो जाए, मतलब थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट फॉर्म में ना आ जाए। अब आप देखिए हमारे प्याज अच्छे से पक चुके हैं और साथ ही आप देख पा रहे होंगे लहसुन का भी कलर थोड़ा सा डार्क हो चुका है। इसकी वजह से स्टार्टिंग में हमने लहसुन को पूरा नहीं पकाया था। अब उसके बाद मैंने यहाँ पर आधी छोटी कटोरी पानी की ले ली थी, वो मैंने इसमें डाल दी। ये बहुत ज़रूरी है, आधी छोटी कटोरी आप पानी की डाल दीजिएगा इसमें। उसके बाद हमने जो टमाटर ले लिए थे वो डाल दिए हैं। अच्छी तरह से हम इसे मिला लेते हैं। अब बारी है सूखे मसालों की, तो हमने यहाँ पर ले लिया है नमक, साथ ही हल्दी पाउडर आधा छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया है। इन सारी चीज़ों को मैं अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। अब पानी डालने का रीज़न क्या हुआ, हम इसे कवर करके पकाएंगे। यहाँ पे मैंने टोमेटो की प्यूरी नहीं बनाई है तो इसे पकने में वक्त लगेगा, इसलिए प्याज के बाद ही हम इसमें पानी डाल देंगे और इसे कवर करके 7 से 8 मिनट पकाएंगे। साथ ही बीच बीच में आप चेक भी करते रहिएगा कहीं हमारा मसाला नीचे से लग ना जाए। अब 7 से 8 मिनट के बाद आप देखेंगे जो पानी है वो बिल्कुल अच्छी तरह से सूख चुका है। साथ ही हमारे टमाटर और प्याज भी अच्छे से मसलने मैशी मैशी टाइप हो गए हैं, मैशी टाइप हो गए हैं बिल्कुल से। सो अब हम इसी स्टेज पर इसमें ऐड करेंगे आलू और प्याज और इनके साथ मसालों को कम से कम 5 मिनट तक हम भूनेंगे। ये बहुत ज़रूरी है, इसे 5 मिनट तक आप अच्छी तरह से भुनिए। देखिए आलू के साथ जो काली मिर्च थी वो बहुत अच्छी तरह से कोट हो चुकी थी। सो काली मिर्च का टेस्ट ऑटोमेटिकली ग्रेवी में आ जाएगा। अब 5 मिनट अच्छी तरह से भुनने के बाद हम इसमें आधी छोटी कटोरी और पानी डालेंगे, मतलब ओवरऑल इस ग्रेवी में एक छोटी कटोरी पानी की पड़ी है। अब हम देखिए इसे मिलाने के बाद थोड़ा सा मिक्सचर आप एक काम कीजिएगा, चखिएगा ज़रूर। अगर आपको नमक मसाला कुछ भी कम लगे तो एडजस्ट कर लीजिएगा अभी ही। अब हम इसे कवर करके 7 से 8 मिनट तक छोड़ देंगे कि जो हमारे आलू हैं वो अच्छी तरह से पक जाएं। बीच बीच में आप चेक करते रहिएगा। अब आप देखिए हमारी जो ग्रेवी है वो बिल्कुल सूख चुकी है, बाहर से तेल दिखाई दे रहा है ग्रेवी के कॉर्नर से कढ़ाई में, मतलब हमारी जो सब्जी है बहुत अच्छी तरह से पककर तैयार हो चुकी है। देखिए आप इस सब्जी को सूखा ऐसे भी सर्व करेंगे तो भी आपको बहुत टेस्टी लगेगी, पर यहाँ पे मैं कर रही हूँ एक चेंज। वो चेंज है, हम यहाँ पे डालेंगे क्रीम, मलाई है दूध की कलेक्ट की हुई, हम वो मलाई इसमें डालेंगे, पर उससे पहले हम गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो करेंगे। मलाई डालते वक्त कुछ बातों का बहुत ध्यान देना होता है। पहले तो जैसे ही आप मलाई डालें उसे लगातार मिला लीजिए जल्दी से, और दूसरी बात, गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो रखिए। मलाई हमेशा सब्जी के एंड में डाली जाती है, नहीं तो मलाई क्या करती है, अपना घी छोड़ देती है और उसका टेस्ट ग्रेवी में आ नहीं पाता। सो जल्दी से मलाई को मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ पर 3 बड़े चम्मच मलाई का यूज़ किया है। थोड़ा सा मैं और क्रीमी बनाऊंगी इसे। अब हम इसे अच्छे से जल्दी से मिला के ऑन the spot आधे मिनट के अंदर मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। मलाई के डालने के बाद हम इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाते हैं। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया मैंने, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। लास्ट में थोड़ा सा Hara dhania डाल के इसे सर्व करेंगे। ये किसी भी होटल की सब्जी से कम नहीं लगेगी। एक बार आप इसे ट्राई करके देखिए, ये आपको बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और दूसरी बात, ये बड़ी ही आसान है और बहुत हर चीज़ इसकी हमें अपने घर में अवेलेबल मिल ही जाएगी। सो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कोई डाउट हो तो कमेंट करके मुझसे पूछ लीजिएगा, और अगर बहुत अच्छी बने तो शेयर भी कीजिएगा सभी के साथ।
तो देखा आप सभी ने, बहुत अच्छी सी आलू की और बहुत झटपट सी सब्जी बनाकर हमने तैयार कर ली। आप इसे जब भी बनाएंगे आपको ये ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि मैं जब भी लेटेस्ट वीडियो शेयर करूँ आपके पास उसकी नोटिफिकेशन ज़रूर आए। और अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ सभी के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो अब हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। बाय।